हेलो एवरीवन, आज हम बात करते हैं magnetic effect of electric current के फर्स्ट पार्ट के बारे में। अब देखो, इसमें बायोट सावर्ट लॉ के बारे में डिस्कस करेंगे, उससे बेसिस जो न्यूमेरिकल अप्रोच है वो देखेंगे। तो first of all magnetic effect of electric current का क्या मतलब होता है? देखो, मैग्नेट के पास अपना मैग्नेटिक इफेक्ट होता है, इलेक्ट्रिक करंट के पास अपना करंट का इफेक्ट होता है और हीटिंग इफेक्ट इस तरह से हम लोग देखते हैं। लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल ऑर्स्टेड ने देखा कि करंट कैरिंग वायर था, उसके बगल में मैग्नेटिक कंपास रखा हुआ था, तो इलेक्ट्रिक करंट अपना काम कर रहा था, लेकिन उसने मैग्नेटिक कंपास को डिफ्लेक्ट कर दिया। इसी से पता लगा कि there is some magnetic effect in the electric current, और हम कह सकते हैं कि एक करंट कैरिंग वायर के पास मैग्नेटिक फील्ड होती है। तो ऑर्स्टेड ने ये हमको बताया था और बायोट सावर्ट ने बताया कि कितना होती है। ठीक है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल डिस्कस करते हैं बायोट सावर्ट लॉ। देखो, बायोट सावर्ट लॉ में हम ये देखते हैं कि भाई एक करंट कैरिंग वायर है जो कि कुछ डीएल लेंथ के थिकनेस को डिसाइड करते हैं, यहाँ पर करंट ले जा रहा है और वो करंट आर डिस्टेंस पे कितना मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करेगा तो हम बता सकते हैं। बायोट सावर्ट ने यही बताया कि छोटा सा मैग्नेटिक फील्ड ही छोटा सा वायर कनेक्ट करेगा तो कितना होगा वो मैग्नेटिक फील्ड। देखो, इस तरह से थंब को ऊपर रखो करंट के डायरेक्शन में और मान लो ये वायर, तो वायर को कर्ल करो, कर्ल करोगे तो ये बाहर आ रहा है ना, इस साइड से, वायर के इस साइड से जो मेरा फिंगर से वो बाहर आ रहा है। देखो ये अंदर गया और ये ऐसे बाहर आ रहा है, बाहर आने का सिंबल होता है डॉट, तो इधर मैग्नेटिक फील्ड ऐसा आ रहा है। लेकिन तुम अब देखो ना, अंदर की साइड, इस साइड ऐसे घूमकर ऐसे, ऐसे घूमकर ऐसे, तो मतलब अंदर जा रहा है, मैग्नेटिक फील्ड अंदर जा रहा है। यहाँ पे क्रॉस मतलब इनसाइड, तो ये आउट के लिए होता है, ये इन के लिए होता है। मैग्नेटिक फील्ड इनसाइड जा रहा है। बायोट सावर्ट ने बताया कि इसका क्या वैल्यू होती है, तो mu naught I by four pi, यहाँ पर आई है, D L cross R divided by R cube. अब इसको आगे लिख सकते हैं mu naught I by four pi D L cross R, तो ये तो क्रॉस प्रोडक्ट हो गया, वेक्टर प्रोडक्ट हो गया। कैसे करेंगे, D L cross R A cross B. देखो ना यहाँ पर देख सकते हैं क्या हो जाता है, अगर हमको डी एल और आर के बीच में एंगल थीटा पता है तो लिख लेंगे D L into R into sine theta, साथ में यहाँ पर आर क्यूब आ गया, ये कैंसिल हो गया, आर स्क्वायर बच गया, क्या आ गया mu naught I by four pi D L sine theta by R square. ठीक है, ये लिख लिया। अब हम देख सकते हैं ना मैग्नेटिक फील्ड किसके किसके प्रोपोर्शनल है बच्चे, करंट जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड होगा, लेंथ जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड होगा, एंगल पे भी डिपेंड करेगा, थीटा 90 डिग्री पे मैक्सिमम हो जाएगा, और डिस्टेंस जितना ज़्यादा होगा मैग्नेटिक फील्ड उतना कम होगा, स्क्वायर में वेरी करेगा इनवर्स। ठीक है, अब देखते हैं आगे की बात। देखो बच्चे, वन टेस्ला जो मैग्नेटिक फील्ड का ऐसा यूनिट है उसमें ten to the power four gauss होता है, ये सी जी एस यूनिट है। ठीक है, याद रख लेना। एप्लीकेशन देखते हैं बायोट सावर्ट लॉ का।
एप्लीकेशन से हम पता लगा सकते हैं मैग्नेटिक फील्ड। मैग्नेटिक फील्ड किस तरह से पता लगाएंगे? देखो मान लो हमको कुछ कुछ रिजल्ट्स याद रखने हैं इस पॉइंट ऑफ व्यू से कि वायर जा रहा है इस तरह से करंट कैरी कर रहा है और थीटा वन और थीटा टू एंगल दे रखा हो तुमको कि भाई बताओ फाइनाइट वायर है, लेंथ है, यहाँ पर डिस्टेंस डी है, डिस्टेंस डी पर आपको बताना है कि मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा। करंट I carry कर रहा है, थीटा वन से थीटा टू एंगल इस तरह से वेरी कर रहा है, मैग्नेटिक फील्ड कैसे लिखोगे? देखो इसमें हो जाएगा mu naught I by four pi D sine theta one plus sine theta two. याद रख लो, बिल्कुल बहुत अप्लाई करना पड़ता है बच्चे। अब देखो अगर हमसे बोला जाए सेमी इनफाइनाइट वायर है तो क्या करेंगे, मैग्नेटिक फील्ड को यहाँ पर देखो ना, सेमी इनफाइनाइट का मतलब क्या होगा, थीटा वन को मान लो बच्चे जीरो और थीटा टू को मान लो नाइन्टी, मतलब यहाँ से शुरू हो रहा है उधर जा रहा है जा रहा है, मतलब इन्फिनिटी पे चला गया, ये जीरो इधर जा ही रहा है, तो कोई यहाँ पर जो है एंगल इन, ये इन्फिनिटी पे जा रहा है वायर, तो एंगल यहाँ पे 90 हो गया, थीटा टू नाइन्टी हो गया, थीटा वन जीरो, थीटा टू नाइन्टी लिख ले। यहाँ पर क्या हो जाएगा, mu naught I by four pi D sine theta one कितना माना है जीरो और साइन थीटा टू कितना माना है नाइन्टी। देखो क्या हो जाएगा, ये तो वन हो गया, ये तो जीरो हो गया, तो ये हो गया जीरो प्लस वन लिख लेते हैं और साथ में क्या आ गया mu naught I by four pi D, तो मैग्नेटिक फील्ड आ गया बच्चे mu naught I divide by four pi D. ये किसके लिए आया, सेमी इनफाइनाइट के लिए। इनफाइनाइट के लिए कितना आ जाएगा, इधर ध्यान दे, अगर ये वायर है और ये इधर भी इनफाइनाइट जा रहा है, इधर भी इनफाइनाइट जा रहा है, तो थीटा वन और थीटा टू दोनों नाइन्टी नाइन्टी डिग्री हो जाएगा। यहाँ पे रख दें वैल्यू, देखो तो म्यू नॉट आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, mu naught I by four pi D sine theta one, तो थीटा वन की वैल्यू नाइन्टी, तो यहाँ पे वन लिख दिया। Sine theta two, theta two की वैल्यू भी नाइन्टी, तो यहाँ पे फिर से वन लिख दिया। क्या लिख दें अब, mu naught I by two pi D, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रिजल्ट में से है जिसपे बहुत सारे न्यूमेरिकल बनते हैं, ठीक है, ध्यान रख लेना इस बात को। और यहाँ पर जनरल आ गया बच्चे, ठीक है, ये क्या आ गया यहाँ पर, ये जो आया हमारा रिजल्ट, ये हो गया सेमी इनफाइनाइट, वो हो गया इनफाइनाइट वायर के लिए mu naught I divide by two pi D. अब देखो इसका यूज़ और देखते हैं थोड़ा सा। मान लो वायर जो हमारे पास है वो स्ट्रेट तो है, लेकिन साथ में हमको ये बोल रखा है कि जो theta one theta two angle है वो कुछ इस तरह से बच्चे, हमको यहाँ से डिस्टेंस दिया हुआ है, वायर में करंट जा रहा था, डिस्टेंस मान लो ए दे दिया है यहाँ से, ठीक है, डिस्टेंस ए दे दिया है हमने, डी माना, तुम डी भी मान सकते हो, मान लो डिस्टेंस ये डी दे दिया है। तो अब हमको क्या करना पड़ेगा, थीटा वन थीटा टू का वैल्यू कैसे पता करेंगे, यहाँ पर डी है उसका वैल्यू कैसे पता करेंगे। तो यहाँ पर मान लो ये डी है, तो यहाँ से परपेंडिकुलर डिस्टेंस देखो ये क्या हो जाएगा, अगर ये थीटा वन है मान लेते हैं कुछ, तो यहाँ पर क्या लिख देंगे, यहाँ पे लिखना पड़ेगा डी कॉस थीटा वन, ठीक है, ये वाला चीज़ यहाँ पे रखाएगा। फिर अब, अब देखो थीटा टू मान ले बहुत दूर जा रहा है, तो थीटा टू तो एज इट इज़ कितना हो गया, थीटा टू तो 90 डिग्री हो गया। लेकिन थीटा वन का क्या करेंगे बच्चे, मान लो यहाँ पर ये जो वैल्यू है ना, ये इंक्लिनेशन 30 डिग्री है, लेकिन थीटा वन तो हमने नीचे की तरफ माना था ना भाई, नीचे की तरफ माना था ना थीटा वन, ये ऊपर चला जाएगा तो ये 30 जो है ना वो माइनस थर्टी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अब हम लिख सकते हैं इसी चीज़ का वैल्यू, देखो तो क्या लिखेंगे, देखो बच्चे हम लोग लिख सकते हैं कि बी की वैल्यू हो जाएगी mu naught I by four pi, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है, तो इस बार डी परपेंडिकुलर डिस्टेंस नहीं है बल्कि डी कॉस थीटा है, लिख लो डी कॉस थीटा। आगे बढ़े, देखो sine theta one, theta one भाई निगेटिव में हो जाएगा, यही तो ध्यान रखना था बस इसमें। साइन थीटा वन क्या हो जाएगा माइनस थर्टी। अब साइन थीटा टू तो देखो दे रखा है, कुछ और वैल्यू भी दिया जा सकता था, मान लो ऐसे दिया जा सकता था तुमको कि भैया ये हमको पहले से पता है, ठीक है, यहाँ से हमको एंगल 60 डिग्री पता है, तो थीटा टू सिक्सटी हो जाता उस केस में, लेकिन अभी तो इनफाइनाइट है तो 90 लिख लेंगे, तो साइन 90 लिखा जाएगा, साइन माइनस थर्टी का वैल्यू तुम लिख सकते हो, क्या हो जाएगा minus sine thirty minus one by two हो जाएगा, ठीक है। और थीटा टू जरूरी नहीं है 90 ही होता, वो तो इनफा-, इधर इनफाइनाइट चला गया। अगर ऐसा कुछ दिया रहता स्ट्रक्चर हमारे इस वाले लाइन से, अगर कुछ यहाँ पर एंगल इंक्लाइंड रहता तो मान लो इसके लिए लिखते तो हम यहाँ पे 60 लिख देते, ध्यान रहेगा। ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं और परपेंडिकुलर डिस्टेंस का ध्यान रखना, कंपोनेंट लेना पड़ गया भाई, डी नहीं लिखे, डी कॉस थीटा वन लिख दिए, ठीक है। आगे बढ़े, यहाँ पर तो जस्ट तुम्हारा कंपोनेंट चलेगा, मतलब डी कॉस थर्टी लिख दोगे यहाँ पर, कंपोनेंट ही तो लेंथ से मतलब था बच्चे, ठीक है। तो ये हो गया फर्स्ट ऑफ ऑल। देखो बच्चे ये जो रिजल्ट है ना, ये रिजल्ट इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से मैच करता है। चार्ज लाइन याद है ना, तो दोनों में रिलेशन देखो ना, चार्ज लाइन याद है तुमको क्या होता था यहाँ पर, यही तो पढ़ाया तो है थोड़ी दिन पहले। देखो ये थीटा वन हो गया, ये थीटा टू हो गया, के लैम्डा बाई आर, यहाँ पे आर मान लेते हैं, ठीक है, डी को, तो sine theta one plus sine theta two, इससे मैच करता है बच्चे, ध्यान रख लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। वहाँ पर क्या कर दिए हैं, mu naught I divided by four pi D कर दिए हैं, और यहाँ पे के लैम्डा बाई आर कर दिए हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, तो ये हो गया लाइन का बात। अब बात करते हैं, एक करंट कैरिंग लूप है, एक रिंग है जिसमें करंट कैरी हो रहा है, तो उसमें मैग्नेटिक फील्ड कैसा आएगा। देखो तो ये करंट कैरिंग लूप हो गया, इसमें मैग्नेटिक फील्ड कैसा आएगा, तो देखते हैं भाई मैग्नेटिक फील्ड कैसा आता है। ये करंट इधर से जा रहा है, ऐसे करके मान लो करंट जा रहा है, तो ऐसे किया ना, मैग्नेटिक फील्ड उधर आ रहा है, देखो देखो इधर से ऐसे अंदर, ये बाहर आ रहा है ऐसे करके, ध्यान रखना। तो मैग्नेटिक फील्ड थंब देखो ना उधर आ रहा है, ऐसे कर सकते हो, ठीक है। कभी भी लूप रहे ना तो लूप के अराउंड कर्ल करो तो थंब मैग्नेटिक फील्ड दे देगा। और अगर स्ट्रेट लाइन रहे तो क्या करना है, स्ट्रेट लाइन रहे तो थंब तुमको करंट का डायरेक्शन देगा और कर्लिंग मैग्नेटिक फील्ड देगा। और अगर लूप रहे तो उल्टा हो जाएगा, लूप रहेगा तो कर्लिंग तुमको करंट का डायरेक्शन करना ही पड़ेगा और thumb magnetic field vice versa चलता है। खैर अब आगे बढ़ते हैं कि हमको यहाँ पर डायरेक्शन पता लग गया कि ऐसे घुमाया, ये करंट बाहर आ रहा था, ये अंदर जा रहा था, ऐसे करके घुमाया और कैसा मैग्नेटिक फील्ड उधर आया। तो लो भाई मैग्नेटिक फील्ड इधर मान लेते हैं, ये हो गया मैग्नेटिक फील्ड। अब इसका वैल्यू देखेंगे, देखो मैग्नेटिक फील्ड का जो वैल्यू आएगा वो आएगा mu naught I by four pi two pi R square X square plus R square power three by two. यहाँ पर ये हो गया आर बच्चा और ये हो गया एक्स, ठीक है, एक्स डिस्टेंस से मैग्नेटिक फील्ड का ये वैल्यू होता है। ये बिल्कुल इलेक्ट्रोस्टैटिक की तरह हो गया ना, K Q X X square plus R square power three by two. Electric field क्या होता है, अगर इस तरह से चार्ज स्प्रेड रहे, इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, के क्यू एक्स जो है X square plus R square power three by two. बस यहाँ पे दिक्कत है, कंफ्यूजन होता है, यहाँ पे एक्स है बच्चे, यहाँ पे आर स्क्वायर है, ठीक है ना, मतलब सेंटर पे एक्स को तो जीरो करना पड़ेगा ना, तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो सेंटर पे जीरो हो जाएगा क्योंकि एक्स जीरो हो जाएगा। लेकिन एट सेंटर मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, बी एट सेंटर, देखो तो सेंटर पे क्या होगा भाई, mu naught I by four pi तो लिख ही दिया, हमको सेंटर पे ये वाला एक्स को जीरो करना पड़ेगा, लेकिन ऊपर में एक्स थोड़ी है, इसको जीरो कर देते हैं सेंटर पे, तो टू पाई यहाँ पे आर स्क्वायर तो लिखाएगा ही, इसका मतलब सेंटर पे जीरो नहीं होने वाला है, पॉइंट टू बी नोटेड, ठीक है। और ये हो गया R square three by two, ये टू से टू कैंसिल हो गया, ये आर स्क्वायर है आर क्यूब है, कैंसिल करके कितना बच गया, कैंसिल करके ये आर बच गया, ये भी कैंसिल कर दो, टू बचेगा, क्या आ जाएगा, mu naught I divided by two R. ये फिर से बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट है जिसपे बेसिकली न्यूमेरिकल्स बनते हैं। तो एक इनफाइनाइट लाइन का रिजल्ट क्या आया बच्चे, mu naught I divided by two pi R आया या टू पाई डी आया, जो भी तुम बोलो ये डिस्टेंस को, ठीक है। और अब इसका रिजल्ट क्या आया सर्कल का, हम लूप पे देख रहे थे ना, सेंटर पे देख रहे थे बच्चे, सेंटर पे क्या रिजल्ट आया मैग्नेटिक फील्ड का, जीरो नहीं आएगा, mu naught I divide by two R आएगा, ठीक है। और यहाँ पर बस पाई आ जाएगा, तो सर्कल में पाई नहीं आता है, एक सेंस है ये, थोड़ा समझना। यहाँ पर अगर मान लो मैग्नेटिक फील्ड ऐसे हम निकाल रहे हैं तो ऐसे कर्ल करो तुम्हारी तरफ, ऐसे कर्ल करो तुम्हारी तरफ मैग्नेटिक फील्ड आ रहा है, मतलब out of the plane magnetic field आ रहा है, जिसका वैल्यू होगा, सर्कल है ना तो पाई मत लाना, उल्टा ही सेंस है, थोड़ा सा याद करने के लिए बता रहा हूँ। Mu naught I by two R लिख देना, ये आर है तो टू are लिख देना, और अगर लाइन है तो क्या लिख दोगे, इनफाइनाइट लाइन है तो लाइन है ना तो इसमें पाई ले आना, और मान लो ना डिस्टेंस को आर ही मान सकते हो, mu naught I by two pi R. Pi कहाँ पर आएगा, जहाँ सर्कल नहीं है वहीं पर पाई आएगा। ट्रिक है, ये दोनों से ही तो काम हो जाता है बच्चे, बहुत सारे कंबाइंड न्यूमेरिकल्स भी रहते हैं, तो दोनों को याद रखो। Mu naught by four pi का वैल्यू तुमको याद ही है, ten to the power minus seven, और यहाँ पर तुमको ये चीज़ पता लग गया, ठीक है, कि सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड ऐसा हो जाएगा और एक्सियल पॉइंट पे उधर मैग्नेटिक फील्ड दे दिया, mu naught I by four pi two pi R square x square plus R square power three by two, ठीक है। इन बातों को ध्यान रख लेना है। अब देखो बच्चे, इस वाले इलेक्ट्रिक वाले केस में मैक्सिमम भी होता था ना, आर बाई रूट टू पे मैक्सिमम हो जाता था, यहाँ पर मैक्सिमम ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पर मैक्सिमम यही वाला है, सेंटर पे ही मैक्सिमम होगा। तो इसका ग्राफ तो तुम्हारा ऐसा बनता था, है ना, कि यहाँ पर इस तरह से ये मैक्स, यहाँ पे जीरो हो गया, यहाँ पे मैक्सिमम हो गया आर बाई रूट टू पे, ठीक है। यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड का ग्राफ था, मैग्नेटिक फील्ड का जो ग्राफ बनाओगे ना तो कैसा बनेगा, मैग्नेटिक फील्ड का ग्राफ जो बनता है सेंटर पे ही मैक्सिमम होता है, तो इस तरह से ऐसे करके सेंटर पे ही मैक्सिमम कर लेना है, ठीक है, ऐसे करके। और ये वाला जो पॉइंट है ना, देखो यहाँ पर जो ये रिकर्वेचर है वो चेंज हो रहा है, ऐसे गिर रहा था अब ऐसे जा रहा है, पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन कहते हैं इसको। और इसका वैल्यू होता है बेसिकली कहाँ पर ये हमको देखने को मिलता है, ए बाई टू पर देखने को मिलता है, ध्यान रख लेना। यहाँ पर स्लोप जो होता है वो स्लोप कांस्टेंट हो जाता है, मतलब मैग्नेटिक फील्ड है हमारा और ये एक्स है, तो D B by D X जो है ये मैग्नेटिक फील्ड डिस्टेंस साथ वेरी कैसे कर रहा है, डी बाई डी एक्स जो यहाँ पर है बच्चे वो कांस्टेंट हो जाता है, स्लोप कांस्टेंट हो जाता है यहाँ पर, और कर्वेचर इस तरह से चेंज हो जाता है। तो खैर ये वाली बात तो हो गया पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन, लेकिन ऊपर में मैक्सिमम कहाँ पर होगा, यहाँ पर मैक्सिमम होगा, मैक्सिमम वैल्यू इतनी होगी, ठीक है, ध्यान रहेगा नहीं दोनों बात। अब हम न्यूमेरिकल अप्रोच के ऊपर आते हैं, इन दोनों के लाइन और हमारा जो सर्कल है उन दोनों को लेकर आ सकते हैं हम न्यूमेरिकल अप्रोच के ऊपर। तो let us सी फॉर्मूला। तो बेसिकली अभी तक ये दो फॉर्मूला पे ही बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं बच्चे, तो देखो ना कितने टाइप्स के क्वेश्चन हम देखने वाले हैं, उस पर थोड़ा ध्यान से देखो। तुमसे अगर पूछा जाए बच्चे कि सर्कल का बताओ भैया यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा और करंट इस तरह से जा रहा है, तो क्या करोगे, ऐसे घुमाओगे ना, अंदर आ गया, पहली बात तो अंदर होगा, ठीक है, राइट हैंड से ही करना है, लेफ्ट हैंड से उल्टा रिजल्ट आएगा। तो ये ऐसे करके राइट हैंड थंब रूल लगाया, मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू क्या आ गई, सर्कल है तो पाई नहीं आएगा, mu naught I by two R लिख दो बस। अब देखो बच्चे केवल इतना ही दे रखा है तो क्या करेंगे, ठीक है, केवल इतना ही दे रखा है सर, तो क्या करेंगे, आधा कर देंगे, तुम सही सोच रहे हो, वन बाई टू कर देंगे, mu naught I by two R का वन बाई टू कर देंगे, ठीक है, वन फोर्थ दिया है तो वन फोर्थ कर देंगे, एंगल पे दिया है तो बच्चे, एंगल पे दिया तो क्या करेंगे, देखो पहले पूरा वैल्यू लिख दो, mu naught I by two R, पूरा वैल्यू लिख दिया, theta divide by two pi कर दो, चेक कर लो ना, इसके लिए चेक कर लेते हैं सही बात है कि नहीं। देखो पहले पूरा वैल्यू लिख, mu naught I by two R लिख देते हैं, और थीटा कितना हो जाएगा इस बार में, पाई हो जाएगा ना, तो pi divide by two pi कर लो ना, देखो आया वही रिजल्ट, ये कितना हो गया वन बाई टू हो गया, तो कितना हो गया one by two mu naught I by two R, ये तो वही आ गया। तो ये वाला चीज़ ध्यान रख लेना है, ठीक है। आगे बढ़ें, आगे बढ़ते हैं बच्चे, ये वाला हो गया। अब इसमें बहुत सारे अलग-अलग तरह के तुमको स्ट्रक्चर्स मिल सकते हैं जिसके बारे में पूछा जा सकता है कि मैग्नेटिक फील्ड बताओ, दो दो लूप मिल सकते हैं। किस तरह से, मान लो दो कॉन्सेंट्रिक लूप हमारे पास इस तरह से दे रखे हैं, ये कॉन्सेंट्रिक हो जा रहा है ऐसे करके, ठीक है, करंट मान लो एक ही डायरेक्शन में जा रहा है, तुम्हारी तरफ आएगा मैग्नेटिक फील्ड, बड़े वाले से भी तुम्हारी तरफ आएगा सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड, दोनों मैग्नेटिक फील्ड मान लो एक, एक का डिस्टेंस ये आर वन रेडियस हो गया, ये are to radius हो गया, मैग्नेटिक फील्ड तुम्हारी तरफ आ रहा है ना, दोनों मैग्नेटिक फील्ड जुड़ जाएगा बच्चे। देखो तुम्हारी तरफ आया, ये भी तुम्हारी तरफ आया, जुड़ जाएगा, क्या हो जाएगा मैग्नेटिक फील्ड सेंटर पे, तो लिख दें बी वन का वैल्यू क्या हो जाएगा, mu naught I divide by two R one plus mu naught, मान लो करंट I one जा रहा था यहाँ पे, यहाँ पे करंट अलग जा रहा था आई टू, तो mu naught I two divide by two R two, ठीक है। अगर, अगर ऐसा हो जाए करंट का डायरेक्शन इसमें अपोजिट हो जाए, माइनस कर देना, ठीक है। I one I to तो इधर आ गया ना, आई टू के कारण मैग्नेटिक फील्ड अंदर आ गया, ठीक है, माइनस ले सकते हैं। अगर इसको प्लस मान रहे हो बाहर को तो इसको माइनस ले लोगे, ये हो जाएगा तुमसे, ठीक है। आगे बढ़ें, देखो तुमसे ऐसा भी पूछा जा सकता है कि हमारे पास बताओ इस तरह से कोई सर्कल दिया हुआ है ऐसे, और यहाँ से सेंटर वही है लेकिन यहाँ से अलग ही एक बना रखा है ऐसे करके, ठीक है। बस दोनों का ये रेडियस अलग-अलग है, इसका रेडियस है आर वन, इसका रेडियस है पूरा मिला करके ये आर्क जो है इसका रेडियस है are to. बताओ भाई मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा, ये एंगल दे रखा है आपको, ये थीटा एंगल है, ठीक है। तो पहले इसके कारण निकालो ना, यहाँ पर इसको are to के कारण ही निकालते हैं पहले, तो बी टू कितना हो जाएगा, यहाँ पर बी टू निकालते हैं ये वाले के कारण करंट जा रहा है इस तरह से, मान लो ये सेमी करंट जा रहा है, आई जा रहा है थ्रू आउट, इसके कारण यहाँ पे ऐसे जीरो आ जाता है, इसके कारण सोचना मत अभी, अभी इसके कारण देखना होता है। अब देखो बी टू जो हो जाएगा वो होगा mu naught I by two R, तो हम लिखेंगे ही लिखेंगे, और I current है और are to ये तो लिखेंगे ही लिखेंगे। थीटा बाई, इस थीटा के लिए क्या करें, theta divide by two pi कर लेते हैं। अब इसमें ये जुड़ेगा कि घटेगा ये वाला, ये देखो ऐसे, और इसके कारण कैसा आया था, इसके कारण भी हमारा ऐसे करके घुमाया था ना, देखो तुम्हारी तरफ आ रहा है और ये भी तुम्हारी तरफ आ रहा है, ठीक है, ये तुम, तुम्हारी तरफ आ रहा है थ्रू आउट, ये देखो ऐसे घुमाओ तुम्हारी तरफ आ रहा है, तुम्हारी तरफ आ रहा है, जोड़ देंगे तो बी टू और बी वन कितना हो जाएगा, प्लस बी वन करना पड़ेगा, बी वन कितना हो जाएगा, तो एंगल कितना बच गया, एंगल बच गया टू पाई में से थीटा घटा दो, समझ रहे हो कुछ बात, बी वन कितना आ जाएगा, mu naught I divided by I divided by two R one आ गया, पहले तो रेडियस आर वन लिया था ना, और यहाँ पर क्या हो जाएगा टू पाई माइनस थीटा, और साथ में नीचे में डिवाइड करना पड़ेगा ना, टोटल कितना होता है टू पाई होता है, इन दोनों को जोड़ दोगे ना तो इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, मान लो तुमसे ऐसा कुछ दिया हुआ है बच्चे, एक कॉइल इस तरह से दे रखा है और उससे तुम यहाँ पे तो निकाल ही लोगे, इस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड बोल रहा हूँ, एक्सियल नहीं बोल रहा हूँ, यहीं पर बोल रहा हूँ, बस वेक्टर दिखा रहा हूँ। इधर मैग्नेटिक फील्ड निकाल लोगे कितना आ जाएगा, मान लो mu naught I one divide by two B one की वैल्यू लिख रहे हैं, टू are one लिख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये आर वन, और अब एक, एक रिंग ऐसे रखा हुआ था, ठीक है, ये are to का था, वो आर वन का था ना, और इसमें करंट कितना जा रहा था, ऐसे का करंट जा रहा था I one, इसमें करंट जा रहा है आई टू, ठीक है, और इसको are to मान लेते हैं। करंट I to जा रहा है तो ऊपर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड आएगा, ठीक है, ये ऐसे अंदर जा रहा है, अंदर जा रहा है, यहाँ से अंदर ऐसे बाहर निकल रहा है तो ऊपर आ गया थंब। तो देखो है ना, लिख लेते हैं mu naught I two divided by two, pi नहीं लिखने, नहीं लिखना होता है ना, तो क्या लिखेंगे, सिंपल are to, ठीक है। अब ये लिख दिया, ये क्या हो गया, बी टू हो गया, ये बी वन हो गया। अब दोनों को इंसर्ट कर दो, दोनों का सेंटर ये सेम कर दो, ये भी पॉइंट वो होना चाहिए, ये भी पॉइंट वो होना चाहिए, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। दोनों को एक दूसरे में ऐसे इंसर्ट कर दो तो कैसा दिखाई देगा, ऐसा दिखाई देगा ना बच्चे, देखो तो ऐसा दिखाई देगा। अब मैग्नेटिक फील्ड नेट कैसे आएगा, वेक्टर समेशन यहाँ पर आ ही चुका है, ये कितना आया है, बी वन कर देते हैं, यहाँ पर जो आया है बी टू कर देते हैं, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, वेक्टर समेशन कर लेना, root under B one square plus B two square, है ना, बराबर रहेगा तो रूट टू टाइम्स हो जाता है, पता है ना। मान लो पाइथागोरस ही तो लगा रहे हैं और बराबर रहे, ये भी बी रहे, ये भी बी रहे, इधर इधर बी रहे, हर चीज़ बराबर रहे, रेडियस और ये जो करंट है यहाँ पे भी रेडियस करंट बराबर रहे, तो रूट टू टाइम्स हो जाता है, root two times of B. कभी भी पाइथागोरस लगाओगे इक्वल में तो रूट टू टाइम्स हो जाता है, ठीक है, ये ध्यान रहेगा तुमको। आगे बढ़ें, ठीक है, देखते हैं, एंगल वाला समझ में आ ही गया तुमको, और कॉन्सेंट्रिक वाला समझ में आ ही गया, और इस तरह से अलग-अलग प्लेन में अगर रखा रहे वो देख लिया, इक्वल अनइक्वल जैसा भी आ जाए हम बना लेंगे, सॉल्व कर लेंगे एग्जाम में, ठीक है। अब देखो इनफाइनाइट वायर के कारण भी बताया था ना, तो याद रख लेना, कभी इनफाइनाइट वायर दिया रहे तो क्या आ जाएगा यहाँ पर magnetic field, mu naught I divide by two pi R लिख लेंगे, टू पाई आर लिख लेंगे। दोनों को मिक्स करके भी पूछा जा सकता है, इसका भी आंसर तुमको पता है, इसका भी आंसर पता है। मान लो करंट जा रहा है तो क्या आ जाता है, ये mu naught I by two R आ जाता है, ठीक है। अब ऐसे दोनों को मिक्स कर दिया, कैसे मिक्स किया है, ऐसे मिक्स किया है सर, ऐसे जा रहा था और ऐसे निकल गया, यहाँ पर हमसे मिक्स किया गया है, पूछा जा रहा है यहाँ पर करंट ऐसे जा रहा है, करंट ऐसे घूम घाम के ऐसे निकल गया था, ऐसे गया, ऐसे गया, ऐसे गया, निकल गया ऐसे करंट, ठीक है, करंट आई जा रहा है। तो क्या करेंगे, दोनों का रिजल्ट यूज करें तो ऐड हुआ क्या, देखो तो ये पहले स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन को तो ऐसे हाथों में पकड़ लो और थंब उधर ही रहना चाहिए जिधर करंट है, केवल हम लाइन ये वायर का देख रहे हैं, तो तुम्हारी तरफ आ रहा है ना, ये इस पॉइंट को किस तरह से अटैक करेगा, देखो तुम्हारा ये फिंगर ऐसे अटैक कर रहा है ना, किधर आया, तुम्हारी तरफ आया, तो एक ऐसे कर लेते हैं, इसका वैल्यू कितना आ जाएगा, या इसके कारण देख रहे हैं, केवल इस ब्लू वाले के कारण देख रहे हैं भाई, यहाँ पर क्या हो जाएगा, लिख दें mu naught I divide by line है ना, पाई आएगा टू पाई आर, ठीक है, ये रेडियस यही हो गया ना डिस्टेंस। और अब देखें ये बी वन आ गया, अब इस ब्लैक वाले रिंग के कारण देखा जाए सेंटर पे क्या हो जाएगा, तो पहली बात है ऐसे घुमाओ, ऐसे घुमाओ, ये लूप है ना, लूप में हमको अपने फिंगर्स को ही ऐसे कर्ल करना पड़ता है, थंब मैग्नेटिक फील्ड देता है, इसमें थंब करंट देता है, लाइन में थंब करंट, लूप में थंब मैग्नेटिक फील्ड। तो लो घुमा दिया thumb magnetic field, magnetic field तुम्हारी तरफ है, तो फिर से एक डॉट और बन गया, और बी टू लिख दें, बी टू कितना आ गया, mu naught I divide by two R आएगा ना इस बार, लूप है। अब रिजल्टेंट क्या हो जाएगा, बी नेट हो जाएगा, दोनों तो जुड़ गया, तो B one plus B two, इन दोनों का कंबाइंड यूज भी आ जाता है कभी-कभी, ठीक है, ये ध्यान रख लेना बच्चे। अब आगे बढ़ते हैं और देखो, अगर तुमसे ऐसा पूछ दिया जाए कभी भी कि भाई सिमेट्रिकल कुछ स्ट्रक्चर्स हैं और बताइए इधर से ऐसे करंट इंटर किया, ठीक है, इधर से ऐसे करंट लीव किया, भाई याद कर लो मैग्नेटिक फील्ड बीच में जीरो हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर इस तरह से भी तुमको दिया रहे, ऐसे करंट इंटर किया, ऐसे करंट एग्जिस्ट किया, ये जीरो हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि एक दूसरे को कैंसिल कर देते हैं। इधर से देखो ना, ये अंदर जा रहा है, इधर से देखो बाहर आ रहा है, जितना अंदर उतना बाहर, ये जीरो। तुमको तो नॉर्मल नेचुरल लग रहा होगा, बहुत नेचुरल लग रहा होगा। अभी जो बताऊंगा वो नेचुरल नहीं लगेगा, लेकिन उसका भी रिजल्ट जीरो होने वाला है। देखो ये तो जीरो हो गया, तो तुमको बहुत नेचुरल लगता है। खास बात, बहुत इंपॉर्टेंट बात ये है कि बच्चे अगर ऐसे भी आए ना, जीरो है भैया, आंसर जीरो है इसका, ये खतरनाक है, समझ रहे हो बात को, ये भी जीरो है। कैसे आता है वो हम देख सकते हैं, क्योंकि होता क्या है ना कि बेसिकली यहाँ पर ये वायर है, यहाँ पर लेंथ देख रहे हो, लेंथ थ्री टाइम्स हो गया, तो रेसिस्टेंस भी थ्री टाइम हो जाएगा, करंट थ्री टाइम्स घट जाएगा, एडजस्ट करके जीरो आ जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट। हाँ ये वायर्स जो है ना, ये बिल्कुल सेम सेम वायर रहना चाहिए, तभी ना हम करेंगे ऐसा कि भाई इसका आर है तो हम कॉमन सेंस लगा के कर लेंगे कि भाई लेंथ ट्रिपल है तो ये भी आर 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 ही होगा और ये थ्री आर होगा। रेसिस्टेंस की बात कर रहे हैं फिलहाल, रेसिस्टेंस ओम की बात कर रहे हैं, ओम की बात कर रहे हैं। तो करंट इसमें अगर यहाँ पे है ना, करंट हमारा इसमें बट जाएगा, किस रेशियो में बटेगा वो रेशियो तुमको फाइंड आउट करने के लिए हमने तरीका बता रखा है। रेशियो का तरीका क्या है बच्चे, मान लो यहाँ पर रेसिस्टेंस आर है, यहाँ पर रेसिस्टेंस थ्री आर है, करंट कैसे बटेगा बताऊँ, कल ही तो ऐसा कुछ बताया था मैंने। क्या हो जाता है करंट बटने के लिए, I one लिखो, यहाँ पर one, I one is equal to R two, तो पहले यहाँ पे are to का वैल्यू लिखो, इन्वर्सली चलता है, R two divide by R one plus R two, four R हो गया इंटू आई हो गया, करंट इस तरह से बढ़ता है। आई टू क्या हो जाएगा, आई टू हो जाएगा I one, ये यहाँ पर ए थ्री आर हो गया, तो यहाँ पर आर लिखो, यहाँ पर फोर आर लिखो, ठीक है। आई टू के कारण यहाँ पर निकालना है तो ये वाला डिस्टेंस रखना पड़ता है, और ऐसा लिख दिया, ठीक है। खैर उतना हमको करने की ज़रूरत नहीं है, हम तो तुमको रिजल्ट याद करवा रहे हैं, ठीक है।
हम बस ये बता रहे हैं कि भाई ये एडजस्ट करके आ जाएगा बहुत आराम से, ठीक है। कैसे, देखो ना, ये तुमको क्या दिख रहा है, यहाँ पर नहीं निकाल सकते हो क्या? जो बच्चे थोड़ा पढ़ के आए हैं वो देख सकते हैं बड़े आराम से, ये 45 डिग्री का एंगल बन गया। अरे सर ये तो पढ़ रखा है, यहाँ पे बस करंट आप बताओ, वो भी तो आपने बता ही दिया करंट निकालने का तरीका। ये डिस्टेंस बताओ, अरे सर ये तो स्क्वायर है, ए बाई टू डिस्टेंस हो गया। सर ये 45 45 डिग्री लगा लेंगे हम, कौन सा formula, mu naught I divide by four pi D sine theta one plus sine theta two. इस तरह से याद रख लेना इन बातों को, ठीक है। हाँ बच्चे ये बात भी मैं सीरियसली बता रहा हूँ, अगर तुमसे यहाँ पर ये प्रोपोर्शन जो हमने अपने मन से डिसाइड किया वो नहीं डिसाइड रहे, मान लो इसको लिख दिए आर है और अजीब तरह से लिख दिए फोर आर है, भैया ये थ्री आर होना चाहिए ना लेंथ, लेकिन वायर ही अलग कुछ यूज कर लिया, अलग ही मटेरियल है, कुछ अलग ही एरिया वगैरह है, ये फोर are resistance use कर लिया, तब जीरो नहीं होगा। ऐसे भी क्वेश्चन आ जाते हैं, तब बेसिक से चलना पड़ता है, वो भी सॉल्व हो जाता है। हाँ अगर सेंटर पे भी ना पूछा जाए, बोला जाए कि भाई यहाँ पर बताओ, तो बच्चे फिर से जीरो नहीं होगा। मान लो ये यहाँ पर से यहाँ तक का डिस्टेंस जो है वो ए बाई टू नहीं है, ए बाई फोर है, तो फिर ये वाला कंसेप्ट लगाएंगे, ये भी तुमको पता रहना चाहिए कौन सा कंसेप्ट। देखो बच्चे इसके कारण तो जीरो हो जाएगा, ये ऐसे करके इन अंदर, ये ऐसे करके बाहर, समझना, इन दोनों के कारण तो जीरो हो जाएगा, ये ऐसे अंदर और ये ऐसे बाहर, ये दोनों के कारण जीरो हो जाने वाला है, कोई दिक्कत नहीं है। बस यहाँ पर ध्यान देना पड़ेगा, ये अलग अलग थीटा आ जाएगा, कैलकुलेशन थोड़ा करना पड़ेगा, और ये इस ये बाहर आ रहा है और ये अंदर जा रहा है, ये बाहर आ रहा है अंदर जा रहा है, माइनस होगा लेकिन जीरो नहीं होगा, सेंटर पे रहता तो जीरो हो जाता, ठीक है। ये देखो अगर ऐसे आ रहा है तो ऐसे इंटर किया, ऐसे निकल गया, साइमेट्रिकल है ना, जीरो हो जाएगा, ठीक है, हमारा सेंटर पे जीरो हो जाएगा। ये भी बात ध्यान रख लेना, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट बातें होती हैं वो हमेशा ध्यान रखना चाहिए। अब ऐसा नहीं कि स्क्वायर देखो और जीरो ही कर दो, ऐसा भी नहीं करना है। सेंटर पे भी कभी-कभी जीरो नहीं होगा। कब सर? अगर लूप में करंट पूरा घूम जाए, ठीक है, करंट घूम जाए पूरा का पूरा, तो क्या हो जाएगा, एडअप हो जाएगा। बच्चे देखो हमेशा अंदर की साइड आएगा, ऐसे करके अंदर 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 आएगा, हमेशा एडअप हो जाएगा, सारा एडअप हो जाएगा, सारा एडअप हो जाएगा, फोर टाइम्स ऑफ बी हो जाएगा। और बी क्या होगा, बी तुम निकाल सकते हो 45 थीटा 1 45, यहाँ पर ये डिस्टेंस हम गए ए बाई टू हो गया, साइन है ना, लगा लोगे ना, mu naught I by four pi D sine theta one plus sine theta two. देख रहे हो स्क्वायर है और सेंटर देखा तुमने बोला सर साइमेट्रिकल है जीरो कर दे, अरे नहीं भाई करंट घूम रहा है, करंट ऐसा थोड़ी हो रहा है कि एक तरफ से ऐसे गया एक तरफ से ऐसे निकला, ठीक है, यहाँ बैटरी वगैरह लगा दिया गया होगा, करंट घूम रहा है। यहाँ पर इस तरह से अगर करंट जाए तब जीरो होगा, वो भी रेशियो में बटना चाहिए, आर और थ्री आर होना चाहिए, जीरो पक्का होगा, ठीक है। अगर सेंटर पे नहीं पूछा तो जीरो नहीं होगा। हाँ अगर ये बात है, यहाँ पे आर है और यहाँ पे अलग ही फाइव are लिख दिया है, हमको पता लग रहा है लेंथ थ्री टाइम्स हो गया, रेसिस्टेंस फाइव आर, सर ऐसा कैसे हो सकता है, अरे मटेरियल चेंज कर दिया यार, तो भी जीरो नहीं होगा सेंटर पे, तो फिर यही बेसिक से चलना पड़ेगा, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक बातें थी, अब हम लोग नेक्स्ट और आगे डिस्कस करेंगे बच्चे। चलो टेक केयर, thank you.